हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद है कि सब लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आप देख रहे हैं कूल टेक्नोलॉजी यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं एक फ्रिज। जी हाँ दोस्तों, आज हम इसको रिपेयर करने वाले हैं और इसके अंदर compressor लगाएंगे। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा आज इसके अंदर कैसे compressor लगाना है। कुछ मेरे भाई जो नए टेक्नीशियन हैं जिनको काम बहुत कम आता है, तो अगर ये वीडियो आप पूरी देख लोगे तो आप बहुत अच्छे से compressor लगा सकते हो और बहुत अच्छे से आप फ्रिज को रिपेयर कर सकते हो, आपको कोई भी कंप्लेन नहीं मिलने वाली। जी हाँ दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले हम इसके अंदर जो गैस वगैरह है वो निकाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम इसके जो पाइप है वो बाहर निकालेंगे, ठीक है दोस्तों। दोस्तों वीडियो अगर आप पूरी देख लोगे तो मैं आपको बता दूं कि आप जहां पे 6 महीने या 8 महीने, 1 साल, 2 साल लगा सकते हो, वो जानकारी मैं केवल और केवल आपको 15 मिनट के अंदर दे दूंगा compressor लगाने की, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा compressor है, आपको दिखाई दे रहा होगा, ये LG का compressor हम इसके अंदर लगाएंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसे आपको compressor लगाना है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें इसका जो पुराना compressor है वो बाहर निकालना होगा। गैस हमने निकाल ही दी आपके सामने, और टॉर्च बत्ती की मदद से हम इसको compressor को बाहर निकालेंगे, ठीक है दोस्तों। गर्म करके निकालेंगे, ट्यूब कटर की मदद से अगर हम निकालते तो पाइप छोटा हो जाता है तो फिर प्रॉब्लम होती है, ठीक है दोस्तों। ये देखिए पाइप बाहर अच्छे से निकल चुके हैं। दोस्तों आपको जब हमारा पाइप बहुत गर्म हो जाए, बिल्कुल लाल हो जाए, तभी आपको पिलास की मदद से पाइप को बाहर निकालना है, ठीक है। ये भी ध्यान रहे, पहली ट्रिक ये है आपके लिए। दूसरी बात यह है कि आप compressor लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। compressor के अंदर जो प्रेशर होता है वो भी देख ले कि प्रेशर है या नहीं, ठीक है। ये देखिए प्रेशर इसके अंदर से आ गया है, मैंने देख लिया है। और दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पर जो ये पाइप होते हैं, जाल के जो कंडेंसर के पाइप होते हैं हमारे, इनको आप बहुत अच्छे से रेगमाल की मदद से साफ़ कर लें, नहीं तो आप जो टाँके होते हैं जो जहाँ पे आप सोल्ड करते हो तो वो जो है आपके लीकेज हो जाते हैं, तभी आपको बहुत परेशानी उठानी पड़ती है। ध्यान रहे, सबसे पहला काम आपका ये ज़रूर है कि रेगमाल की मदद से आप कर लेंगे। और इसका जो पाइप है वो अंदर से अच्छी तरह खोल लेंगे, उसके बाद compressor के अंदर लगाएंगे। ये देखिए अच्छे से पूरा अच्छी तरह से आपका अंदर जाना चाहिए पाइप, बाहर नहीं रखना है, नहीं तो माल भर जाता है और फिर आपको दिक्कत होती है, ठीक है दोस्तों। तीसरी बात हो गई। चौथी बात मैं आपको बता दूं कि हमारी जो पिनवाल है वो लगाएंगे, पिनवाल के अंदर से जो वॉल होती है वो हम बाहर निकालेंगे, ठीक है दोस्तों। ये बाहर निकाल लेना, नहीं तो आपकी ख़राब हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब हम सबसे पहले शॉर्ट करेंगे, आपके सामने ब्रेजिंग कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। अच्छे से देख ले आपको कैसे टाँका लगाना है वो मैं आपको बताऊंगा आज, ठीक है दोस्तों। ये ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप इस तरह से टाँका लगाओगे आपका टाँका बिल्कुल भी लीकेज नहीं होगा और बहुत अच्छे से आप बहुत सफाई से काम कर सकते हो। इसमें भी देख लेना इस वीडियो में कि आपका काम कितना अच्छे से आपके सामने हो रहा है, ठीक है दोस्तों।
देखिए दोस्तों, जब तक आपका पाइप बिल्कुल भी लाल ना हो, बहुत अच्छे से जब लाल हो जाए तभी आपको इसके ऊपर वेल्डिंग रोड लगानी है। ठीक है दोस्तों, जब आपका पाइप बिल्कुल लाल हो जाए तभी आपको वेल्डिंग रोड लगानी है। देखिए आपका जो है टाँका लग चुका है और उसके बाद हम पिनवाल लगाएंगे। दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रहे कि पिनवाल पूरी लगानी है, उसके बारे में मैं आपको बाद में बताने वाला हूँ क्यों लगानी है पूरी। ठीक है दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, सफाई से काम करना है जब तक आपका पाइप बिल्कुल लाल ना हो। मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ, लाल जब तक ना हो तब तक आपको वेल्डिंग रोड नहीं लगानी। हमारा पाइप लाल हो चुका, अब हम इसके ऊपर वेल्डिंग रोड लगाएंगे। ठीक है, हल्की हल्की आपको चलानी है वेल्डिंग रोड, ज़्यादा जोर नहीं देना है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों देखिए हमारे टाँके लग चुके हैं बहुत अच्छे से। उसके बाद हम इनको
जो भी टाके हमने लगाए हैं दोस्तों उनको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, और compressor भी हमारा ठंडा रहे।
तो दोस्तों ठंडा करने के बाद ये देखिए मैं आपको टाँके चेक करवा दूँ। ये देखिए कितने अच्छे से, कितनी सफाई से आपका काम हुआ है। ठीक है दोस्तों, ध्यान से दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पूरी वीडियो अगर आप देख लोगे, आज पूरा फ्रिज रिपेयर करना सीख लोगे, आप compressor बहुत अच्छे से लगा सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये हमारा टाँके दोनों लग चुके हैं। ठीक है दोस्तों, हम पिनवाल जो है पुरानी भी लगा सकते थे, लेकिन क्या होता है कि हमारा compressor हीट होता है इस साइड से, और हीट होने की वजह से अगर हम ये वाल लगाते तो हमारी जो इसके अंदर वॉल होती है वो ख़राब हो जाती है। वो जो है उसके अंदर को तेल की मदद से और वो हीट होने की वजह से आपका जो गैस होती है वो बाहर निकल आती है और वो आपको कंप्लेन करेगा कस्टमर कि हमारा फ्रिज कूलिंग नहीं कर रहा। तो ध्यान रखें कि पिनवाल नहीं ही लगाए। ठीक है दोस्तों, और पूरी लगाए। उसके बाद हम क्या करेंगे कि फ्रीजर की सफाई करेंगे। दोनों टाँके लगाने के बाद compressor को और पाइप को, टाँके को ठंडा करने के बाद compressor को जो है चलाएंगे और फ्रीजर की सफाई करेंगे। हम चेक कर लेंगे कि हमारी कैपिलरी चालू है या नहीं है। ठीक है दोस्तों, ज़्यादा देर आपको ध्यान रखना, compressor नहीं चलाना। ठीक है दोस्तों, चौथी बात ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, compressor ज़्यादा देर नहीं चलाना है। ठीक है दोस्तों, अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपके फ्रिज के अंदर से, फ्रीजर के अंदर से ऑयल नहीं आ रहा तो आपको केवल 4 से 5 बार, 7 बार फ्लश करना है और उसके बाद आपको compressor बंद कर देना है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये compressor ज़्यादा देर नहीं चलाना है। अगर ऑयल आ रहा है तो आप दूसरे compressor की मदद से इसकी सफाई कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको सफाई करने के बाद क्या करना है कि फ़िल्टर का जो पाइप होता है उसको तोड़ लेंगे ताकि इसको जो है इसका प्रेशर बाहर निकल आए। फ्रीजर के अंदर जो कैपिलरी होती है, क्योंकि बारीक सुराख होता है, जिस वजह से बहुत देर तक इसके अंदर प्रेशर रहता है फ्रीजर के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो अब हम क्या करेंगे, फ्रीजर का टाँका लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, फ्रीजर का टाँका लगाने के बाद हम जो है फ़िल्टर चेंज करेंगे और कैपिलरी की सफाई करने के बाद वो लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखिए अच्छे से आपको गर्म करना है, मैं एक बार फिर बता रहा हूँ। टाँके कुछ मेरे भाई जो है लगाते हैं, जो नए टेक्नीशियन हैं, नए काम करने वाले हैं, वो उनके टाँके बहुत मोटे मोटे हो जाते हैं और बहुत सफाई नहीं होती उनके अंदर। तो वो मैं बता दूं कि वो यही वजह होती है कि आप पाइप को अच्छे से गर्म नहीं करते हो, ठीक है दोस्तों। अच्छे से जब पाइप लाल हो जाए तब आपको वेल्डिंग रोड उसके ऊपर लगानी है, ठीक है। ये देखिए कितना अच्छे से टाँका लग चुका है आपके सामने। ये देखिए हमने ठंडा करके compressor को ध्यान रहे गर्म नहीं होने देना। जब भी आप टाँका लगाओ उसके बाद compressor को अच्छे से ठंडा करके साफ़ कर लें, ठीक है दोस्तों। जैसे मैं कर रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहा हूँ, जैसे मैं कर रहा हूँ ऐसे बता रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। हमारे टाँके लग चुके हैं, ये भी देखिए कितनी सफाई से आपका काम हुआ है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, हमें फ़िल्टर करना है, ठीक है। और उसके बाद ये जो कंडेंसर है इसकी भी हम सफाई करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों क्या करेंगे कि हम इसका जो फ़िल्टर है वो निकाल लेंगे। फ़िल्टर हमने निकाल लिया और compressor को ध्यान रहे ठंडा ही आपको रखना है, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, फ्रिज चालू करेंगे और इसकी जो कंडेंसर के अंदर कचरा वगैरह है पहले वो चेक करें कि कचरा तो नहीं है, ब्लॉक तो नहीं है, उसकी भी आप अच्छे से सफाई करेंगे, ठीक है। और हाँ, एक चीज़ का और ध्यान रखने कि इसको कैपिलरी को आपको एंटीमोस पिलानी है, केमिकल होता है जो आप सभी मेरे भाई जानते हैं, ठीक है दोस्तों। ये देखिए पी रहा है बहुत अच्छे से। हमने इसको ध्यान से देखना है, उंगली रख लेंगे, आपकी जो सांस वाली वो निशान है, पाइप है, उस पर आप उंगली रख करके इसको कैपिलरी को एंटीमोस वगैरह पिला लेंगे, ठीक है। ये देखिए हमारी कैपिलरी जो है अच्छे से चल चुकी है। उसके बाद आपको जो है 1 मिनट तक तकरीबन चालू रखना है ताकि अच्छे से इसके अंदर जो है एंटीमोस चली जाए और वो जो है बिल्कुल मुकम्मल तरीके से खुल जाए अगर कहीं से कोई कचरा भी हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे कि हम आपके सामने ये देखिए चालू हो चुका है हमारा, कैपिलरी ने जो है अच्छे से एंटीमोस ले ली। उसके बाद हम कंडेंसर को फ्रिज चलाने के बाद कंडेंसर को हल्का हल्का गर्म करेंगे जैसे मैं कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। इससे क्या होगा कि आपके कंडेंसर जो जाल है इसके अंदर जो कचरा होगा वो अच्छे से आपका बाहर आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। हल्के हल्के से ध्यान रहे, कोई चीज़ आप जला ना दो, कहीं ऐसा ना हो अपने काम अच्छा करने के चक्कर में आप कस्टमर का नुकसान कर दो, उस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको बता दूं कंडेंसर हमारा ऐसे धीरे धीरे गर्म करना है। जो बैंड होते हैं इनको थोड़ी सी ज़्यादा हीटिंग ज़्यादा ले ले क्योंकि बैंड होते हैं, तो इनको अच्छे से ही गर्म कर लेंगे और उसके बाद हम इसको फ्लश करेंगे जाल को ताकि इसके अंदर जो कचरा है वो बाहर आ जाए, ठीक है दोस्तों। छठी बात मैं आपको बता चुका, ये चीज़ का भी आपको बहुत ध्यान रखना है। देखिए उसके बाद पिलास की मदद से, किसी और की मदद से इसको अच्छे से हिला लेंगे, चोट मार लेंगे ताकि जो पाइप पे चिपका हो वो भी उतर जाए और उसके बाद फ्लश करेंगे। हमारा जाल बिल्कुल साफ सुथरा पड़ा है, इसके अंदर कुछ नहीं है। ध्यान रहे ज़्यादा देर आपको compressor नहीं चलाना है क्योंकि ज़्यादा देर चलाओगे तो उसकी उम्र जो है, आपको सिंपल से तरीके से बता दूं कि compressor की उम्र घट जाएगी, ठीक है दोस्तों।
सीधा सा तरीका यह है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, अन्नपूर्णा का हमारे पास ये फ़िल्टर है और ये हम फ़िल्टर लगाएंगे। आपको एक बार फिर बता दूं कि पाइप पर आप रेगमाल बहुत अच्छे से मार लेंगे। हमने देखिए कितने अच्छे से जो है रेगमाल मारा हुआ है, ठीक है। अगर आप रेगमाल अच्छे से मारोगे तभी आप जो है अच्छे से टाँके लगा पाओगे, आप अच्छे से काम कर पाओगे सफाई से, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम ये पाइप लगा लेंगे, आपके सामने लगाया हुआ है पीछे, ठीक है। और ये कैपिलरी का ध्यान रहे, आगे से मुंह खुला हुआ होना चाहिए। ये सातवीं बात मैं आपको बता रहा हूँ, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है दोस्तों। और अब हम इसको जो है शॉल्ड कर लेंगे, पहले कैपिलरी का लगा लेंगे, नहीं तो क्या है कि पीछे का जो टाँका लगाता है उसके बाद आगे के टाँके में प्रॉब्लम होती है, तो जो मेरे नए भाई है काम करने वाले उनको बहुत दिक्कत होती है, ठीक है, उसके अंदर को एयर आती रहती है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, पीछे जो कंडेंसर का टाँका है वो लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। और इस टाँके पे आपको फ्लक्स का यूज़ करना है, क्योंकि लोहे का आपका जो पाइप होता है तो इस पर कॉपर की वेल्डिंग रोड जो है वो काम नहीं करती, ठीक है। तो जो भी पाइप लोहे का और कॉपर का जो आपका मैच होगा, जो मिलाओगे आप, जैसे कि फ़िल्टर लगा रहे हो उसमें, तो यहाँ पे आपका फ्लक्स का ज़रूर यूज़ होगा, सुहागा भी हम बोलते हैं, इसका ज़रूर यूज़ करना है, नहीं तो आपका टाँका नहीं लग पाएगा, ठीक है दोस्तों। आठवीं बात दोस्तों, अच्छे से काम करना है। जब तक मैं एक बार फिर बता दूं, आपका पाइप हीट ना हो, बिल्कुल लाल ना हो, तब तक आपको वेल्डिंग रोड नहीं यूज़ करनी है टाँका लगते हुए, ठीक है दोस्तों। ये देखिए कितना अच्छे से हमारा टाँका लग चुका है, आपको दिखाई दे रहा है कितनी सफाई से। सफाई का ख्याल रखना है, अच्छे से रेगमाल मारना है। उसके बाद 1 मिनट बाद तकरीबन आपको इसको ठंडा करना है, ठीक है दोस्तों। एकदम लाल पे नहीं पानी डालना है, ध्यान रहे, ठीक है दोस्तों। फिल्टर भी आपको ठंडा कर लेना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम जो है इसको चला के हमने चेक कर लिया। उसके बाद हम इसका ये जो फिल्टर के पीछे का जो टाँका लगा रहे हैं आपको दिखाई दे रहा होगा, इसको लगा लेंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम जो है इसको वैक्यूम करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दे और हमारे जो वीडियो है उसको शेयर भी कर दे दोस्तों, और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई। और इसके बारे में कोई जानकारी आपको लेनी है तो आप हमारे से पूछ सकते हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम टाँके लगाने के बाद, वाल लगाने के बाद हम वैक्यूम करेंगे, या हमारा वैक्यूम है आपको दिखाई दे रहा होगा, इसको आपको इससे हम वैक्यूम करेंगे। ध्यान रहे, आप जब भी नया compressor लगाए या पुराना लगाए या गैस करें तो आपको वैक्यूम ज़रूर करना है फ्रिज को। अगर आप वैक्यूम नहीं करोगे तो आपके फ्रिज के अंदर कूलिंग नहीं आएगी, वो चोक होगा, बार बार आपको प्रॉब्लम आएगी, आप बार बार उसी फ्रिज के पीछे जो है लगे रहोगे उसे रिपेयर करने के लिए। वैक्यूम ज़रूर करना है। कंप्रेसर वैक्यूम करते टाइम आपका ठंडा होना चाहिए, क्योंकि इसके बाद जो है कंप्रेसर रनिंग में आएगा और आपका कंप्रेसर जो है वो चालू होगा जब गैस होती है। तो जब गैस होती है तो एक बार को कंप्रेसर पे बहुत लोड पड़ता है, जोर पड़ता है, तो तभी मैं आपको बता रहा हूँ कि कंप्रेसर को ठंडा रखना है, ठीक है दोस्तों।
हमारे टाँके लग चुके हैं सारे कंप्लीट, बहुत सफाई से काम हुआ है, आपके सामने हुआ है। और उसके बाद हम वैक्यूम कर लेंगे, तकरीबन 10 मिनट हम इसको वैक्यूम करेंगे, उसके बाद इसके अंदर गैस करेंगे, ठीक है दोस्तों। ध्यान रहे, जब तक आप वैक्यूम करने के बाद जब तक आप गैस नहीं डालोगे तब तक आपको फ्रिज को चालू नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। ये हमारे पास गैस है, गोदरेज की गैस है, आपके सामने दिखाई दे रही होगी, ठीक है दोस्तों। ये हम इसके अंदर डालेंगे, ठीक है दोस्तों। एक बात और बता दूं मैं आपको कि कंप्रेसर जब बंद रहे वैक्यूम करने के बाद, अगर आप वैक्यूम पंप से वैक्यूम करोगे तो कंप्रेसर बंद रहने के बाद ही आपको गैस डालनी है, ठीक है। गैस डालने के बाद आपको कंप्रेसर को स्टार्ट करना है, ठीक है दोस्तों। ये देखिए हमने गैस डाल दी है, उसके बाद हमने कंप्रेसर को स्टार्ट करा है, ठीक है दोस्तों। हमारा कंप्रेसर जो है रनिंग में है, ठीक है दोस्तों। हमने गैस भी इसके अंदर जो है धीरे धीरे बढ़ा दी है, ठीक है। कंप्रेसर चल रहा है, ठीक है दोस्तों। अभी 3 से 4 ट्रिक और है, मैं आपको जो अब बताने वाला हूँ वो बहुत अहम है, ठीक है दोस्तों, उनको आपको ज़रूर देखनी है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, आपको कुछ जानकारी मिली हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों, मैं अब कूलिंग की बात करूँ तो बहुत अच्छे से इसके अंदर कूलिंग भी आ चुकी है। ये देखिए मैं आपको दिखाऊंगा, आपको भाप भी दिखाई दे रही होगी, और मैं इसके अंदर जो है पानी भी डालकर दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। पानी डालने के बाद ये देखिए मैं इसके अंदर पानी डालता हूँ और आपको ऐसे ही पानी डाल के और हाथ से ऐसे ही ये देखिए मैं इसको पानी को जो है साइड करूँगा, ठीक है, और इसकी आपके सामने बर्फ़ बन जाएगी। ये देखिए 1 मिनट के अंदर अंदर ही इतनी अच्छे से कूलिंग कर रहा है कि इसके अंदर जो है बहुत अच्छे से कूलिंग आ चुकी है, ठीक है दोस्तों। गैस करने के बाद ही तो आपको बर्फ़ भी दिखाई दे रही होगी दोस्तों, ठीक है दोस्तों। अब मैं आपको एक बात और बता दूं, हमें अब जो है पीछे जाना है। मैं आपको अब एक बार और बता दूं कि हमें गैस कैसे चेक करनी है कि हमारी गैस ज़्यादा तो नहीं है। कुछ मेरे भाइयों की गैस ख़राब हो जाती है, आपको क्या करना है कि तार निकालने हैं, ठीक है, उसके बाद तुरंत लगाने हैं। तो ये सबसे अहम बात है दोस्तों, ये सबसे आपके लिए फ़ायदेमंद है। मेरे भाई जो है बहुत परेशान होते हैं, अगर आप ऐसे कर लोगे ना, आप प्लग लगाओगे, ठीक है, और निकाल लोगे फिर लगा दोगे, ठीक है। निकालने के बाद तुरंत लगाना है, जब फ्रिज आपका जो ओवरलोड है वो कट मार देगा, ठीक है। ये देखिए घड़ी भी मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ कि ये धीरे धीरे गैस घट रही है, क्योंकि बढ़ रही है। बैक प्रेशर दिखा रहा है आपको, उसके बाद ये है स्टैंडिंग प्रेशर भी दिखा रहा है। और दोस्तों जब आपको वेट करना है, जब दोबारा से अगर आपका कंप्रेसर उठता है, ठीक है दोस्तों, कंप्रेसर अगर उठता है तो ठीक है, गैस पूरी है। अगर नहीं उठता तो आपको एक बार वोल्टेज चेक कर लेना, अगर वोल्टेज पूरी है तो आपके फ्रिज के अंदर गैस ज़्यादा है।
आपको क्या करना है, अगर compressor स्टार्ट नहीं हो रहा तो आपको क्या करना है, पिनवाल जो हमने लगाई है वहाँ से थोड़ी सी गैस बाहर निकाल लेंगे। गैस निकालने के बाद फिर से स्टार्ट करोगे तो आपका compressor चल जाएगा। ठीक है दोस्तों, बात समझ आ गई दोस्तों आपके। दोस्तों उम्मीद है कि सभी लोग समझ गए होंगे, मैंने बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करी है। दोस्तों अगर अभी भी कोई डाउट है, कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट करें। ठीक है दोस्तों, और मैं आपको पूरा बताने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।